हेलो एवरीवन, मैं हूं धीरज अवस्थी और आप देख रहे हैं TheMathological. दोस्तों, इस वीडियो में आप मल्टीप्लिकेशन करने की एक बड़ी ही अद्भुत ट्रिक सीखने जा रहे हैं जो कि असल में vedic maths पर आधारित है। और इस ट्रिक में हम लोग कुछ खास नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करने का एक बड़ा ही बेहतरीन तरीका सीखेंगे। खास नंबर्स से मेरा तात्पर्य यह है कि वे नंबर्स जो टेन की पावर्स के क्लोज होती हैं। टेन की पावर्स का मतलब है जैसे कि टेन है, हंड्रेड है, वन थाउजेंड है, टेन थाउजेंड है, इस तरीके से जो नंबर्स हैं these are numbers close to powers of ten. और कुछ नंबर्स ऐसी हैं जो कि इन नंबर्स के आसपास होती हैं, यानी जैसे हंड्रेड के आसपास आपकी ये दो नंबर्स हैं, नाइन्टी एट और नाइन्टी थ्री, ठीक है। तो ये ट्रिक हमें सिखाती है उन नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना जो कि टेन की पावर्स के समीप होती हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास कुछ और नंबर लेते हैं हम, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन और नाइन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ये दो नंबर्स आप देख सकते हैं कि ये टेन के पावर्स यानी वन थाउजेंड के करीब की नंबर्स हैं। लेकिन हम लोग जो ट्रिक अभी सीखने जा रहे हैं उससे आप इतनी जल्दी इसका आंसर निकाल लेंगे कि हो सकता है कि आपको पेन और पेपर की ज़रूरत ही ना पड़े और मेंटली आप जस्ट इसका आंसर दे दें। तो चलिए सीखते हैं कि ये करना कैसे है। तो इसके लिए सबसे पहले आप इन दोनों नंबर्स को इस तरीके से इस ऑर्डर में लिख लें, 98 और उसके नीचे आप लिख लें 93 जो दूसरी नंबर है। उसके बाद यहाँ पर आपको ये देखना है कि 98 और 93 कौन सी संख्या के 10 की वो कौन सी पावर है जिसके नज़दीक हैं, तो वो नंबर है 100। तो 100 एक्चुअली यहाँ पे बेस बनेगा, 100 इज़ द बेस. और आपको बता दूं कि जो ये मेथड हम सीखने जा रहे हैं इस मेथड का नाम एक्चुअल में बेस मेथड होता है। Base method is the title और the name for this method. तो इन नंबर्स का बेस जो है वो 100 है, तो हम 100 के सापेक्ष देखेंगे कि 98 कितना कम है। 100 से 98 जो है वो दो कम है, तो हम यहाँ लिखेंगे माइनस ज़ीरो टू। और 93 कितना कम है, 7 कम है 100 से, तो यहाँ लिखेंगे माइनस ज़ीरो सेवन। अब यहाँ एक सवाल ये उठता है कि हम इसको दो डिजिट में क्यों लिख रहे हैं। अगर 98 हमारा 100 से दो कम था तो हमने सिर्फ दो क्यों नहीं लिखा, ज़ीरो टू क्यों लिखा? तो उसका कारण यह है कि बेस अगर 100 है यानी 10 की पावर 2 है, यानी ऐसे भी कह सकते हैं कि इसमें दो ज़ीरो हैं, तो आपको 100 के ऑर्डर की जो भी नंबर है वो दो डिजिट की नंबर होती है ना, तो इसलिए आपको यहाँ 2 लिखने के बजाय ज़ीरो टू लिखना है, यहाँ पे आपको 7 के बजाय ज़ीरो सेवन लिखना है, यानी बेस के हिसाब से आपको यहाँ उतनी डिजिट्स बना के लिखना पड़ेगा। और अगर नंबर आपकी 100 से छोटी है तो आपको माइनस लिखना है, और अगर आपकी नंबर 100 से बड़ी है, जो कि हम लोग अगले एग्जाम्पल्स में कवर करेंगे, 100 से ऊपर है अगर प्लस में है तो यहाँ पे प्लस लिखा जाएगा डिफरेंस, अगर 100 से नीचे है कम है तो यहाँ पे माइनस लिखा जाएगा। उसके बाद आप लोग देखते जाइए कैसे आता है। तो हमने क्या किया, हमने बेस के सापेक्ष उन दोनों संख्याओं से डिफरेंस यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद अब आप एक चीज़ देखें कि अगर हम 98 में ये ज़ीरो सेवन जो है इसको माइनस करते हैं तो अट्ठानवे में सात सात घटाने पे आपका आएगा इक्यानवे यानी 91। और यहाँ से आपने देखा कि इनका डिफरेंस आ रहा है 91।
और 93 में अगर आप माइनस ये टू माइनस करेंगे तो 93 माइनस ज़ीरो टू ये भी हमको सेम नंबर देगा, यानी 91। तो इस मेथड की एक खूबसूरती ये भी है कि आप जो डिफरेंस है, आप इधर से आपको जितना मिलेगा टोटल वही आपको इधर से मिलेगा डायगोनली किसी भी साइड से। तो जो आपको अच्छा लगे, जो आपको इजी लगे, उसको आप घटा लीजिए। लाइक आपने 98 में 7 को घटा लिया तो आया 91, जिसको आप यहाँ लिख देंगे 91। और फिर आपको क्या करना है कि ये जो दोनों, ये आपके जो दो डिफरेंस लिखे गए हैं, इन दोनों डिफरेंस को आपको मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों डिफरेंस को आपको मल्टीप्लाई करना है। तो सात और दो का मल्टीप्लिकेशन होता है फोर्टीन। यहाँ पे आपको माइनस का यूज़ नहीं करना है, सिर्फ आपको मल्टीप्लिकेशन लिखना है। और याद रहे वो मल्टीप्लिकेशन भी आपको दो डिजिट में लिखना है। तो चूंकि सात और दो का प्रोडक्ट फोर्टीन है, फोर्टीन ऑलरेडी दो डिजिट की नंबर है, तो आपको उसमें कुछ जीरो लगा के नहीं लिखना है। और अगर आपका ये प्रोडक्ट एक डिजिट का आता तो आप याद रहे आपको ज़ीरो लगा के लिखना पड़ता। मतलब कि इस वाले कॉलम में यहाँ से लेके यहाँ तक, जैसा कि आप कर्सर देख लीजिए, इस कॉलम में आपको जो कुछ भी लिखना है वो दो डिजिट का लिखना है। तो ये सब मिलाकर के नाइन्टी वन और फोर्टीन बना। अब आपका आंसर तैयार है और इन दोनों नंबर्स का जो प्रोडक्ट है that is nine one one four and this is nothing but the answer for this product. ठीक है, तो अभी हम लोग बिगिनिंग में हैं, अभी हम सीख रहे हैं, तो हमें डिस्कशन करनी पड़ रही है। आप देखेंगे दो तीन एग्जाम्पल करने के बाद इतनी स्पीड आ जाएगी कि आप फटाक से तुरंत ही आंसर निकालने के योग्य बन जाएंगे। ठीक है ना। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ। तो ये हमारा सेकंड एग्जाम्पल है जिसमें हमें 99 को मल्टीप्लाई करना है 95 के साथ। चलिए अब थोड़ा जल्दी से करते हैं। पहले आप सबसे पहले ये दोनों नंबर्स को यहाँ पे लिख लें, 99 और 95। अ, उसके बाद बेस 100 है, चूँकि 100 इज़ our base, तो 100 के सापेक्ष 99 कितना कम है, 0 1 माइनस। और हमारा जो 95 है वो 100 से कितना कम है, 5 कम है, तो उसको हम लिखेंगे माइनस जीरो फाइव। उसके बाद छोटा सा काम करना है, जैसा कि मैंने पिछले एग्जाम्पल में समझाया कि चाहे आप इसका टोटल करेंगे चाहे इस डायगोनल का टोटल करेंगे, दोनों तरफ से एक ही आता है। आप देखिए निन्यानवे में पाँच घटाने पे चौरानवे आता है और पंचानवे में एक घटाने से भी चौरानवे आता है। तो जब आप प्रैक्टिस में आ जाएंगे तो आपको पता होगा कि आप एक तरफ बस देख लीजिए, दोनों तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है। तो 99 में मैंने फाइव को माइनस किया तो मेरे पास आया 94। और उसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे ये जो दोनों नंबर्स बनी हैं इनका मल्टीप्लिकेशन करना होता है। तो फाइव और वन का मल्टीप्लिकेशन फाइव है, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि आपको दो डिजिट में लिखना है, तो जो मल्टीप्लिकेशन है वो आप दो डिजिट में लिखेंगे नाइन फोर जीरो फाइव। और बहुत ही ब्यूटीफुली आपको इन दोनों नंबर्स का प्रोडक्ट मिल गया, जो कि आंसर है नाइन फोर ज़ीरो फाइव। आप कैलकुलेटर से इसको चेक भी कर सकते हैं या मैनुअली जो यूजुअल तरीका होता है, साधारण तरीका मल्टीप्लिकेशन का, उससे आप इस आंसर को वेरीफाई भी कर सकते हैं। चलिए अब चलते हैं दूसरे इसके अगले एग्जाम्पल की तरफ। So here is our next example in which I have to multiply the numbers One zero three multiplied by one zero eight. अब आप लोग गौर करिए कि इस बार मैंने जो नंबर्स ली हैं वो हंड्रेड के ऊपर की ली हैं। पिछले एग्जांपल में मेरी नंबर्स हंड्रेड के नीचे थी, लेकिन इस बार मैंने हंड्रेड के ऊपर की साइड्स की हंड्रेड से बड़ी नंबर्स का यूज़ किया है, लेकिन तरीका वही है। आप देखें, पहले सबसे पहले आपको दोनों नंबर्स को इस तरीके से लिख लेना है, वन ज़ीरो थ्री और वन ज़ीरो एट। फिर हंड्रेड बेस है, ये हंड्रेड के आसपास की नंबर्स हैं, तो बेस इज़ द हंड्रेड. और कितना डिफरेंस है, तो हंड्रेड से तीन ज़्यादा है, तो ज़्यादा के केस में आपको प्लस लिखना है, और याद रहे तीन नहीं जीरो तीन लिखना है। हंड्रेड बेस में आपको हर नंबर को दो डिजिट में लिखना है। और हंड्रेड जीरो एट ये कितना ज़्यादा है, तो ज़्यादा के लिए प्लस और ज़ीरो एट ज़्यादा है। उसके बाद आप देखेंगे कि चाहे आप डायगोनल इस तरफ का निकालिए टोटल या इस तरफ का, दोनों तरफ से एक ही आता है। चेक करिए, वन ज़ीरो थ्री में अगर आप एट ऐड करेंगे तो वन हंड्रेड इलेवन आता है, और वन हंड्रेड एट में जीरो थ्री ऐड करेंगे तो भी वन हंड्रेड इलेवन आता है। तो ये एक तरफ से आप ऐड करके टोटल बना के लिखिए, दैट इज़ वन हंड्रेड इलेवन. और फिर आपको इनको मल्टीप्लाई करना होता है, यानी आठ और तीन का मल्टीप्लाई है चौबीस, तो चौबीस में खुद ही दो डिजिट्स हैं तो आपको ज़ीरो लगाने की ज़रूरत नहीं। तो इस प्रकार से इस केस में जो आपका आंसर है वो है वन हंड्रेड इलेवन और उसके साथ में चौबीस और लिखना है, तो ये ग्यारह हज़ार एक सौ चौबीस इस प्रोडक्ट के लिए आंसर हो गया आपका। चलिए धीरे धीरे आपके एग्जाम्पल और रोचक होते जाएंगे और कॉम्प्लिकेटेड और बड़ी बड़ी नंबर्स का प्रयोग हम आगे करेंगे। तो आपको लास्ट तक सभी वेरिएशंस देखने चाहिए, बिल्कुल इस वीडियो को आप स्किप ना करें। यकीन मानिए इतनी ज़्यादा यूज़फुल ट्रिक है कि एक बार अगर आपने ये ट्रिक पूरी सीख ली तो अपने पूरे लाइफ टाइम में पता नहीं कितने बार आपको ऐसी नंबर्स का मल्टीप्लिकेशन करना पड़े और आप बिल्कुल पलक झपकते कर देंगे, जबकि दूसरे लोग पेन और कॉपी लेकर के बैठे होंगे। तो देखते रहिए। Okay, so let's let's do the next example in which I have to multiply uh, these two numbers one hundred twelve and one hundred seven. Base hundred है तो हंड्रेड से अब की बार हमने थोड़ा वेरिएशन लिया कि देखिए हमने और बड़ी नंबर ले ली। हंड्रेड से ये नंबर प्लस ट्वेल्व है और ये नंबर हंड्रेड से सेवन ऊपर है, तो दो डिजिट में ही लिखना होगा आपको जीरो सेवन। उसके बाद अब तो आप सीख ही चुके हैं कि चाहे आप इधर से कर लें चाहे आप इधर से कर लें, एक तरफ से करना होता है। हंड्रेड ट्वेल्व में अगर आप सेवन ऐड करते हैं तो हंड्रेड नाइनटीन आता है, तो यहाँ पे आप लिख लीजिए हंड्रेड एंड नाइनटीन और इन दोनों का आपको मल्टीप्लिकेशन करना होता है। तो ट्वेल्व और सेवन का मल्टीप्लिकेशन एट्टी फोर है, जिसमें ऑलरेडी दो डिजिट्स हैं, तो आपको कोई ज़ीरो का यूज़ नहीं करना है। और इस तरीके से आप देख रहे हैं कि इन नंबर्स का प्रोडक्ट आ गया है one one nine followed by eighty four, ग्यारह हज़ार नौ सौ चौरासी, यही इन दोनों नंबर्स का प्रोडक्ट है। तो दोस्तों है कि नहीं, बहुत ही बेहतरीन ट्रिक है। मुझे उम्मीद है कि आपको मज़ा आ रहा होगा ये ट्रिक सीख करके। और चलिए अभी तो बहुत वेरिएशंस बाकी हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इस एग्जाम्पल में आप देखिए कि हमने 103 यानी 103 का स्क्वायर लिया है, यानी 103 मल्टीप्लाइड बाई 103। तो इस ट्रिक की एक बहुत ही अच्छी खूबी ये भी है कि आप जो 100 मतलब 10 के पावर्स के नज़दीक की नंबर्स हैं उनका स्क्वायर भी निकाल सकते हैं बड़ी ही आसानी से। तो चलिए आपको इस बार क्या करना है कि उसी नंबर का सेम नंबर को दो बार लिख देना है। ट्रिक तो वही है, बेस 100 चल ही रहा है, तो ये प्लस ज़ीरो थ्री हो गया, ये प्लस ज़ीरो थ्री हो गया। इतनी बढ़िया ट्रिक है कि सीखने के बाद आपको पेन उठाना ही नहीं पड़ेगा, थोड़ा सा माइंड वर्क करेंगे और आंसर आपके पास होगा। अब एक तरफ से आप इसका टोटल कर लीजिए तो 103 में प्लस थ्री बढ़ाएंगे तो 106 मिलेगा, और 3 और 3 का प्रोडक्ट क्या होता है, 9 होता है, जिसको दो डिजिट में आपको लिखना होगा zero nine. So the answer for this product is one zero six zero nine. This is the answer. तो छठवां एग्जाम्पल आपके सामने है, 998 को 999 से मल्टीप्लाई करना है। As you can watch the numbers are getting bigger now. हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हमें बड़ी बड़ी नंबर्स को सीखना है, और नंबर चाहे बड़ी हो चाहे छोटी, टाइम आपका उतना ही लगेगा। बहुत ही कम समय में आप ऐसी नंबर्स का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। चलिए देखिए, प्रमाण देखिए। अब की बार वेरिएशन ये है कि this time our base is 1000। इस बार बेस जो है देखिए 1000 के नज़दीक की नंबर है, ये 100 के पास की नंबर तो है नहीं, ये 1000 के पास की नंबर्स हैं दोनों ही। तो 1000 से 999 कितना कम है, 2 कम है। लेकिन अब आपका बेस 1000 है तो आपको दो डिजिट में लिखना पड़ेगा। कम का केस है तो माइनस लिखोगे 002। ये कितना कम है, ये है, सॉरी यहाँ पे हमें 99 लिखना था, इसको करेक्ट कर लेते हैं। तो अभी फिर से देखिए, ये हमारी दूसरी वाली नंबर 99 है, तो 99 तो 1 कम है, तो आपको 3 डिजिट्स में इस बार लिखना है तो 001 लिख लीजिए। उसके बाद अब तो आपको यकीन हो चला होगा, विश्वास हो गया होगा कि किसी भी एक तरफ से देखिए आता बराबर है। तो आप 998 में 001 घटाएंगे तो आपका बचेगा 997। फिर हमेशा की तरह आपको इन दोनों को नंबर्स का मल्टीप्लाई करना है। 2 और 1 का गुणा 2 ही होता है, लेकिन आपको 3 डिजिट के साथ लिखना है 002। So this time you have the answer wonderfully 997002। आप कैलकुलेटर से चेक कर सकते हैं अथवा किसी यूजुअल मेथड से इसका गुणा करके वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए इस सातवें उदाहरण में एक और स्क्वायर करके देखते हैं। देखिए ये 1000 के नज़दीक की नंबर है 999, जिसका स्क्वायर हम लोग विद इन सेकेंड्स कैसे निकालेंगे। अब यहाँ तो मैं आपको चूँकि ट्यूटोरियल दे रहा हूँ तो लिख करके बता रहा हूँ, वरना थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आप लोग देखिएगा कि आपको ऐसे कागज़ पेन का यूज़ ही नहीं करना पड़ेगा, सीधे डायरेक्ट कर लेंगे। 1000 के नज़दीक की नंबर है, एक कम है तो माइनस ज़ीरो ज़ीरो वन, ये दो कम है तो माइनस ज़ीरो ज़ीरो टू। उसके बाद आपको मालूम ही है क्या करना होता है, एक तरफ के डायगोनल को कर लेना होता है। 999 में ज़ीरो टू कम करोगे तो 996 आ जाएगा।
और इन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लाई करोगे तो टू और वन का मल्टीप्लिकेशन जस्ट टू होता है, लेकिन आपको तीन डिजिट में लिखना है तो zero zero two. So here is the answer for this product which is nine nine six zero zero two. है ना बेहतरीन? चलिए अब हम लोग और बड़ी नंबर्स का और लार्ज नंबर्स का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। अब देखिए आपकी ट्रिक किस स्तर तक पहुंच रही है, ये नंबर कितनी बड़ी हैं। आप सोचिए अगर इनका आप मैनुअली मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपको बहुत समय लगेगा और बड़ा इरिटेटिव फील होगा। तो चलिए अब तो हमारे पास एक ज़बरदस्त ट्रिक है जिसके द्वारा हम उतने ही समय में, चाहे तीन डिजिट का काम हो चाहे चार डिजिट का हो, उतने ही कम समय में इसका आंसर भी निकलेगा। मतलब डिजिट्स भले बढ़ती जा रही हैं लेकिन आपका जो प्रोसेस है उसमें आपका समय नहीं बढ़ रहा है, आपका उतना ही जल्दी आपका आंसर निकल रहा है। तो अब की बार हमारा जो बेस है वो टेन थाउजेंड है। Base is ten thousand this time. गौर करिए कि ये नंबर्स टेन थाउजेंड के आसपास की हैं, तो अब आपको टेन थाउजेंड यानी चार के हिसाब से चार डिजिट में लिखना है। तो टेन थाउजेंड से ये कितना कम है, दो कम है, तो हमने चार डिजिट में लिखेंगे minus zero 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 two. ये तीन कम है तो चार डिजिट के हिसाब से लिखेंगे ज़ीरो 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 थ्री। उसके बाद आपको पता है कि करना क्या है, एक तरफ से आप इसको देख लीजिए कि ये 98 में अगर थ्री माइनस होता है तो 95 बनता है, तो मिला करके नाइन नाइन नाइन्टी फाइव बनाइए, ठीक है। और इसका आपको प्रोडक्ट करना होता है तो थ्री और टू का प्रोडक्ट सिक्स आ रहा है, लेकिन आपको फोर डिजिट में लिखना है तो zero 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 six. So this time the answer for this question is nine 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 five zero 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 six, ठीक है ना। तो चलिए इस वीडियो के आखिरी एग्जाम्पल तक हम लोग पहुंच गए हैं। ये बड़ा ही पॉपुलर क्वेश्चन है और कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जो हमारे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए एग्ज़ाम होते हैं उनमें ऐसी नंबर्स का प्रोडक्ट बहुत बार पूछा गया है। Extremely useful are these tricks. तो चलिए आखिरी क्वेश्चन के तौर पर हम ये स्क्वायर निकालते हैं, nine thousand nine hundred ninety nine का स्क्वायर। तरीका वही है, नाइन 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 दो बार आपको लिख लेना है। टेन थाउजेंड में ये वन कम है तो चार डिजिट में आपको लिखना है zero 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 one zero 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 one. फिर किसी भी एक तरफ से घटा लीजिए, आपको मिलेगा नाइन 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 एट और इनका प्रोडक्ट करोगे तो वन ही मिलेगा जिसे आपको चार डिजिट में लिखना है, है ना। तभी मैंने कहा कि अब आपको बहुत सरल लग रहा होगा, यानी आप पेन का यूज़ किए बिना ही थोड़ा माइंड वर्क करिए, मेंटली थोड़ा सा वर्क करिए, तो इस आंसर को आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो answer for this product square of nine hundred nine nine thousand nine hundred ninety nine is nine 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 eight zero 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 one.
ये रहा आंसर। तो दोस्तों, अगर इस वीडियो का कंटेंट आपको मज़ेदार लगा हो, आपको अच्छा लगा हो, ये ट्रिक आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके की बढ़िया बढ़िया चीज़ें आपके लिए लाता रहूँ, आपकी मैथमेटिक्स को मजबूत करने के लिए इस चैनल पर काम होता रहे, तो हर तरीके से आप इसको प्रमोट करने में मेरी हेल्प कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।